नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Harshit choubey और आज हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया वुमेन और वेस्ट इंडीज वुमेन के बीच जो फर्स्ट टी ट्वेंटी I match खेला जाने वाला है उसके बारे में। dream11 का प्रिडिक्शन देखेंगे, हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल में बात करेंगे, किस प्लेयर को किस कंडीशन में रखना है, दोनों ही टीम में से कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है। ऑस्ट्रेलिया थोड़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, वेस्ट इंडीज से हमें किन प्लेयर्स को रखना है, कैप्टन वाइस कैप्टन किसे करना है, ग्रैंड लीग में क्या कॉम्बिनेशन हो सकता है, सब कुछ हम वीडियो के अंदर बात करेंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, लास्ट तक अगर आप बने रहते हैं तो स्मॉल लीग के साथ साथ जीएल की टीम भी मैं आपके लिए लेके आया हूँ, तो लास्ट तक बने रहना। लास्ट में वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके आप चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। चलिए सीधा मैच की तरफ बढ़ते हैं और मैच के बारे में बात करेंगे। उसके पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप अभी तक हमसे टेलीग्राम पे कनेक्ट नहीं हुए तो टेलीग्राम पे कनेक्ट हो सकते हैं। क्यों होना है टेलीग्राम पे कनेक्ट? क्योंकि फाइनल टीम फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पर ही मिलता है। और एक बार फिर से पहला मैच है और पहले मैच में आप देखते हैं कई बार कुछ चेंजेस हो जाते हैं। जो लाइनअप मैं आपको बता रहा हूँ, टॉस के टाइम एक आध दो चेंजेस हो सकते हैं, तो जो अपडेटेड टीम रहेगी, जो ग्रैंड लीग की टीम रहेंगी, वो आपको टेलीग्राम पे मिलेंगी। तो ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट आपको पिन मिलेगा कुछ इस तरीके का, उस पर टैप करके भी सीधा आप टेलीग्राम पे आ सकते हैं, सब कुछ अपडेट आपको वहाँ पे मिल जाएगा। I hope आप ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं। सीधा मैच पे आ जाते हैं और यहाँ से दोस्तों हम बात करते हैं वेन्यू के बारे में। वेन्यू क्या है? नॉर्थ सिडनी ओवल, सिडनी में मैच है, ऑस्ट्रेलिया के घर में मैच है और ऑस्ट्रेलिया के घर में मैच है। ऑस्ट्रेलिया हर ग्राउंड पे इंपॉर्टेंट होता है, स्ट्रांग होता है। ऑस्ट्रेलिया वुमेन की मैं बात कर रहा हूँ, घर में मैच है तो ऑस्ट्रेलिया थोड़ा और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा और ज़्यादा बढ़िया कर सकता है। यहाँ पे हम बात करें पिच रिपोर्ट, बैटर्स फ्रेंडली है और सपोर्टिंग स्पिनर्स है, स्पिनर्स को सपोर्ट मिलने वाला है और बैटर्स फ्रेंडली। और जनरली आप देखते हैं वुमेन मैचेस पे स्पिनर्स अच्छा भी करती है और वेस्ट इंडीज़ की एक तरीके से कमजोरी भी स्पिनर है। वहाँ पे अगर आप देखो बहुत ज़्यादा कमाल के बैट्समैन नहीं है, सिर्फ आपको एक दो बैट्समैन ही बहुत बढ़िया करते हुए नजर आएंगे, बाकी सारे जो बैट्समैन हैं उनके स्पिनर्स पे फंसते हुए नजर आएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो 143 एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है, लेकिन अगर ऑस्ट्रेलिया फर्स्ट बैट कर रहा है आराम से 180 के आसपास जा सकता है, आराम से 180 करेगी ऑस्ट्रेलिया। आपको पता है भाई बेस्ट टीम है वर्ल्ड की। वुमेन वाली जो ऑस्ट्रेलिया वो तो और भी ज़्यादा तगड़ी है। और वेस्ट इंडीज़ की बात करें, क्या बहुत लो बनाएगी? बहुत लो तो नहीं मैं, लेकिन फिर भी 130 से 140 के बीच एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ में भी कुछ कमाल के प्लेयर्स हैं, अगर वो थोड़ा सेट हो जाते हैं तो एक डिसेंट टोटल तक टीम को पहुंचा सकते हैं। अब हम दोस्तों आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे देख लेते हैं वेन्यू पे लास्ट के मैचेस में क्या हुआ है। लास्ट मैच पाकिस्तान वुमेन और ऑस्ट्रेलिया वुमेन का था। पाकिस्तान ने 118 बनाए, ऑस्ट्रेलिया ने आसानी से चेस कर लिया, 7 विकेट पेसर्स, 5 विकेट स्पिनर। उसके पहले वाला मैच ऑस्ट्रेलिया ने 226 बनाए थे, श्रीलंका सिर्फ 94 रन बना पाया था, 2 विकेट पेसर्स और 6 विकेट स्पिनर। उसके पहले वाला मैच श्रीलंका ने बनाए 84, ऑस्ट्रेलिया ने आसानी से चेस कर लिया है। पिछले तीनों मैचेस ऑस्ट्रेलिया इस वेन्यू पे जीत के आ रहा है और ऑब्वियसली बात है ऑस्ट्रेलिया फेवरेट्स भी है, ऑस्ट्रेलिया थोड़ी स्ट्रॉन्ग भी है, तो आप अपनी जो टीम बनाए ऑस्ट्रेलिया के फेवर में बनाए। अगर ओल्ड फॉर्मेट वाले ऐप में बना रहे हो तो सेवन फोर का कॉम्बिनेशन आप रखना, और अगर न्यू फॉर्मेट में बना रहे हो तो फिर आप एट थ्री या नाइन टू के कॉम्बिनेशन में जा सकते हो। और सीधा दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं ऑस्ट्रेलिया की पॉसिबल इलेवन के बारे में। ऑस्ट्रेलिया की पॉसिबल इलेवन कुछ इस तरीके की है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग ये है। और यार वेस्ट इंडीज़ उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है तो हो सकता है लाइनअप के बाद कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर को टीम रेस्ट दे दे और नए प्लेयर को मौका दे दे। तो फिलहाल तो यही है, कोई चेंजेस अगर होते हैं, कोई एक्सपेरिमेंट ऑस्ट्रेलिया करती है तो आपको टेलीग्राम पे मैं बता दूंगा। चलिए शुरुआत करते हैं बैथ मूनी के साथ। 86 मैचेस, 41 का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया, 32, 22 और यहाँ पे 61। टी ट्वेंटी के अंदर रिसेंट फॉर्म ये काफ़ी अच्छा है और टी ट्वेंटी I में अगर आप 30 के ऊपर रन बना रहे हो, लगातार बना रहे हो, 40 का एवरेज है तो आप बहुत बढ़िया चॉइस बन जाते हो। इनफैक्ट आज के मैच में captain vice captain grand league में करो, स्मॉल लीग में तो ऑलराउंडर के साथ जाना थोड़ा ज़्यादा बेहतर होगा। ग्रैंड लीग में जरूर आप बैथ मूनी को कैप्टन वाइस कैप्टन तक सोच सकते हैं। आगे बात करते हैं एलिसा हीली, 24 का एवरेज, एक्सपीरियंस तो बहुत ही ज़्यादा है लेकिन एवरेज थोड़ा सा कम है। रिसेंट फॉर्म भी देख लो, एक मैच में 16 रन की, एक मैच में 37, एक मैच में 5 रन। तो रिसेंट फॉर्म ठीक है, दो मैचेस में थोड़ा ठीक स्कोर किया, एक में फेल रही है। तो आज के मैच में क्या करना है, आज के मैच में अगर आप मैनेज कर पा रहे हो विकेट कीपिंग सेक्शन से दो प्लेयर्स तो अपनी टीम में रख लो। मेरे अकॉर्डिंग चेजिंग में थोड़ी ज़्यादा बेहतर चॉइस होती है, क्योंकि अगर वेस्ट इंडीज़ लो स्कोर बनाता है तो फिर आराम से ये चेज कर, दोनों ही चेज कर सकती है। तो वैसी कंडीशन में एलिसा हीली को आप बिल्कुल अपनी टीम में रख सकते हो। फर्स्ट बॉल में स्मॉल लीग में डर लग रहा है तो रख लो, अदरवाइज ड्रॉप भी कर सकते हो। एलिस पेरी की बात करें, 142 मैचेस, 123 विकेट्स और 31 का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म भी आप देख लो, बैटिंग आ जाए कुछ अच्छा करके देती है, सिर्फ बैटिंग आने की देर रहती है। बाकी आज बॉलिंग से ज़्यादा उम्मीद करना मत, क्योंकि सामने उतनी बड़ी टीम नहीं है कि आपको एलिस पेरी से बॉलिंग करानी पड़े। करती भी है तो एक दो ओवर्स डालेंगी, बैटिंग से थोड़ी ज़्यादा उम्मीद है क्योंकि फिलहाल तो वन डाउन दिखा रही है, फिलहाल तो वन डाउन आ रही है। अगर ऑफिशियल जो लाइनअप होती है उसमें बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे होता है तो चेजिंग वाली कंडीशन में ड्रॉप कर सकते हो, अदरवाइज टीम में रखना। फर्स्ट बैट में वाइस कैप्टन की बढ़िया चॉइस है। मैकग्राथ की बात करें, 30 मैचेस 15 विकेट, इक्यावन का एवरेज, रिसेंट फॉर्म बहुत बढ़िया, टी ट्वेंटी I में बहुत अच्छा करती है, टी ट्वेंटी I में बहुत बेहतर इनके नंबर्स हैं, 50 का एवरेज है और ऐसा नहीं है आपने मैचेस नहीं खेले, 30 मैचेस आपने खेले, बॉलिंग भी मिलती है, 2 से 3 ओवर्स मिलेंगे, बैटिंग भी आ जाएगी फर्स्ट इनिंग में तो कंफर्म है। तो ये भी वाइस कैप्टन की एक डिफरेंट चॉइस है, जो एकदम डिफरेंट चॉइस है उनको ग्रैंड लीग में रखो, स्मॉल लीग में थोड़ा जिनके ओवर्स 4 हो रहे हैं और जिनको बैटिंग का भी मौका है उनको रखना ज़्यादा बेहतर होगा। गार्डनर की बात करें, कमाल की प्लेयर सभी लोगों को पता है और जहां तक है सभी की अभी कैप्टन है, लेकिन कंडीशन मैं आपको बता देता हूँ, फर्स्ट बैट अगर आ रही है तो कैप्टन की थोड़ी और बढ़िया चॉइस हो जाएंगी, क्योंकि फर्स्ट बैट अगर इनकी आती है तो बैटिंग भी कंफर्म है और पीछे पूरे 4 ओवर्स हैं, वेस्ट इंडीज़ पीछे भी ऑल आउट होने का खतरा रहेगा। तो फर्स्ट बैट में और बेहतर चॉइस है कैप्टन की। सेकंड बैट आ रही है तो वाइस कैप्टन रख लो या फिर भी कैप्टन करना है तो आप कर सकते हो। नंबर्स आप देख सकते हो, 55 विकेट्स भी निकाले, रन्स भी अच्छे खासे किए हुए।
ग्रेस हैरिस की बात करें 36 मैचेस 9 विकेट 20 का एवरेज, हार्ड हिटर है और रिसेंटली देख सकते हो एक मैच दो मैचेस में बढ़िया करके आ रही है, लेकिन क्या आज बहुत ज़्यादा मौका मिलेगा? मेरे अकॉर्डिंग नहीं मिलेगा। बैटिंग तो बहुत ही कम है कि बैटिंग आ जाए, और बॉलिंग से बात करें तो पार्ट टाइमर है, पूरे ओवर्स नहीं मिलेंगे, अगर मिले भी तो एक आध मिलेंगे। तो स्मॉल लीग में जगह नहीं है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। सदरलैंड की बात करें 19 मैचेस 10 विकेट 10 का एवरेज, रीसेंट फॉर्म अच्छा है, क्या ट्राई करना चाहिए? फिलहाल स्मॉल लीग में मैं नहीं ले रहा हूँ क्योंकि आपकी बैटिंग नहीं आएगी और बॉलिंग पेसर्स पे उतना ज़्यादा वेस्ट इंडीज़ फंसती नहीं है, स्पिनर्स पे ज़्यादा फंसती है, इसलिए सिर्फ नहीं ले रहा हूँ। बाकी ग्रैंड लीग में अगर डिफरेंट करें तो सदरलैंड को ले सकते हो, क्योंकि सदरलैंड ऐसी प्लेयर है, आप जब नहीं लोगे ना, मतलब किसी ना तीन से चार मैचेस में एक मैच इनका ऐसा रहता है जहां ये तीस चालीस रन भी बनाती हैं, तीन चार विकेट भी लेती हैं, तो अगर वो वाला मैच पहले ही हो जाता है तो ग्रैंड लीग की कुछ टीम्स में आप रख लेना, स्मॉल लीग में जगह नहीं बन रही है। जॉर्जिया वर्मेम 43 मैचेस 43 विकेट 14 का एवरेज, बैटिंग तो आएगी नहीं, बहुत नीचे है बैटिंग, बॉलिंग से उम्मीद कर सकते हो, पूरे चार ओवर्स रहेंगे। स्पिनर्स पर वेस्ट इंडीज़ फंस रही है, एक्सपीरियंस अच्छा खासा, बिल्कुल टीम के अंदर रहेंगी। Jonassen 103 matches 95 wicket, recent form अच्छा है और यहाँ पे आप देख भी सकते हैं काफ़ी बढ़िया कर रही है, स्पिनर है तो ऑब्वियस ही बात है भाई, स्पिनर्स को तो हम रखेंगे, खासकर ऑस्ट्रेलिया के। नेक्स्ट बात करें Megan Schutt 99 matches 128 wicket, recent form भी अच्छा है, एक्सपीरियंस भी अच्छा खासा है, टीम में बिल्कुल जा सकते हो। वेस्ट इंडीज़ से कोई भी बॉलर से हमें बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं है कि भाई जो दो तीन विकेट ले जाए, लेकिन यहाँ से ज़रूर हम हमें उम्मीद है कि आप वेस्ट इंडीज़ को ऑल आउट कर जाओगे, तो यहाँ से बॉलर्स रखना थोड़ा ज़्यादा बेहतर है। ब्राउन की बात करें, पीछे बॉलिंग आती है तो ब्राउन थोड़ी ज़्यादा बेहतर चॉइस होंगी, फिर आप किसी एक स्पिनर को ड्रॉप करके ब्राउन को रख सकते हो, क्योंकि ब्राउन शुरुआत में ही ओवर्स डालेंगी, हो सकता है शुरुआत में दो तीन विकेट ले जाएं, तो फिर जो जोनासन है वरेयम है जो मिडिल ओवर में आती है उनके पास बहुत ज़्यादा कुछ ना हो, तो पीछे बॉलिंग आ रही है तो ब्राउन हमारी टीम में फर्स्ट बॉल आ रही है तो ये तीनों के साथ जाना थोड़ा ज़्यादा बेहतर है। आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे दोस्तों अब हम बात करें लिचफील्ड को मौका अगर मिलता है तो रख सकते हो, क्योंकि सामने उतनी स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है कि आप स्ट्रगल करो, आप कुछ रन कर सकते हो। अगर बड़े प्लेयर को रेस्ट मिल रहा है तो फिर आ सकती हैं। अब वेस्ट इंडीज़ की पॉसिबल इलेवन देख लो, ये भी बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग है, कोई भी चेंज होता है टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा। और मेरे अकॉर्डिंग फिलहाल तो कोई चेंज नहीं है, सेम ही प्लेयर्स के साथ ये जाने वाले हैं। शुरुआत करते हैं हेले मैथ्यूज़ के साथ, सभी लोग जानते हैं और मोस्टली लोगों की कैप्टन वाइस कैप्टन भी रहेंगी। 85 मैचेस 86 विकेट 21 का एवरेज है। एवरेज जरूर आपको कम दिख रहा है, लेकिन रिसेंटली बहुत बढ़िया बैटिंग की, बहुत इंप्रूव किया है बैटिंग में। आपने डब्ल्यू पी एल में भी देखा है और रिसेंट फॉर्म भी देख लो, 82, 45, 22 रन, हर मैच में रन भी है और हर मैच में विकेट भी है, टीम की कैप्टन भी है, साथ ही साथ पूरे चार ओवर्स भी हैं, तो पूरी तरीके से मौका है। गार्डनर से भी ज़्यादा अगर किसी के पास मौका है तो मैथ्यूज़ के पास है, क्योंकि ओपनिंग आ रही है, ओपनिंग में अगर 20 रन भी बना रही हैं और दो विकेट ले जा रही हैं और गार्डनर ने सिर्फ दो विकेट लिए हैं, बैटिंग उनकी नहीं आई है, तो ज़्यादा बेहतर चॉइस मैथ्यूज़ बन जाएंगी। तो मैथ्यूज़ को आपको रखना है, दोनों कंडीशन में कैप्टन कर सकते हो, गार्डनर को फर्स्ट बैट में ज़्यादा बढ़िया रहेंगी। नेक्स्ट बात करें गजनबी, फिलहाल गजनबी को ओपनिंग दिखाया है, ज़्यादा बेहतर नंबर्स नहीं है, ग्रैंड लीग में ट्राई करना, बॉलिंग सिर्फ दो ही ओवर्स मिलते हैं और उतनी बढ़िया बॉलिंग नहीं है।
नेक्स्ट बात करें टेलर 114 मैच 35 का एवरेज 98 विकेट, बॉलिंग नहीं कर रही है, नहीं तो कैप्टन वाइस कैप्टन की ये भी अच्छी चॉइस बन जाती। सिर्फ बैटिंग कर रही है और रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा ठीक नहीं चल रहा है, एवरेज काफ़ी अच्छा है, रिसेंटली उतने मैचेस खेले भी नहीं है, तो क्या करना चाहिए, टीम में ले लो बैटिंग सेक्शन से, कैप्टन वाइस कैप्टन जीएल में ट्राई करो। नेक्स्ट बात करें राशिदा विलियम्स 11 का एवरेज, ट्राई नहीं करेंगे। कैम्पवेल बढ़िया प्लेयर, 122 मैचेस में 14 का एवरेज है, 34 विकेट है, विकेट कीपिंग भी करेंगी, विकेट कीपिंग इन दोनों में से कोई भी कर सकता है भाई, दोनों विकेट कीपर हैं और रिसेंट फॉर्म भी कैम्पवेल का अच्छा है, तो इसकी टीम से अगर कोई विकेट कीपर रखना चाह रहे हो, जो कि मुश्किल रहेगा क्योंकि हिली भी है मूनी भी है, तो फिर आप कैम्पवेल के साथ जा सकते हैं, बढ़िया खासा एक्सपीरियंस इनके पास है। हेनरी 44 मैचेस 14 विकेट 13 का एवरेज, हार्ड हिटर है और बॉलिंग तो उतनी बेहतर नहीं है, लेकिन बैटिंग आप देखो तो बैटिंग ठीक ठाक कर जाती है, तो क्या रखना चाहिए? आ, मेरे अकॉर्डिंग जहाँ फोर सेवन वाला कॉम्बिनेशन आप लगा रहे हो, फोर सेवन से मेरा मतलब है जहाँ ओल्ड ओल्ड फॉर्मेट है, तीन बॉलर्स लेने कंपलसरी है, वहाँ पे आप हेनरी को रख सकते हो ऑलराउंडर में, बाकी उतनी बेहतर चॉइस नज़र नहीं आ रही है। नेक्स्ट बात करें एलिन, एक्सपीरियंस नहीं है, ट्राई नहीं करेंगे, ऑस्ट्रेलिया जैसी बड़ी टीम के पास साथ इन एक्सपीरियंस प्लेयर के साथ हम नहीं जाएंगे। एफ यू फ्लेचर एक बढ़िया बॉलर नज़र आ रही है, इनको अगर रखना है तो रख सकते हो, और कब रख सकते हो, फर्स्ट बॉल के अंदर रख सकते हो, पीछे ऑस्ट्रेलिया को उतने विकेट्स नहीं गिरेंगे। कॉनेल फर्स्ट बॉल में ठीक चॉइस बन जाएंगी, फर्स्ट बॉल के अंदर रख सकते हो। राम हैरेक की बात करें, ग्रैंड लीग में रखना, स्मॉल लीग में मत रखना, no doubt small league, no doubt recent form तो बहुत अच्छा है, लेकिन जगह नहीं बना पा रही है भाई। फिर हम इनके बॉलर्स को रखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया के कैसे रखेंगे? ऑस्ट्रेलिया का कंफर्म है कि वेस्ट इंडीज़ जहाँ तक है सात से आठ विकेट खोएगा, लेकिन ऑस्ट्रेलिया दोनों कंडीशन में दो से तीन, ज़्यादा से ज़्यादा चार विकेट खोते हुए नजर आएगा, तो ऑस्ट्रेलिया के ज़्यादा बॉलर्स रखना थोड़ा ज़्यादा बेहतर होगा। यहाँ से ज़्यादा प्लेयर्स को मौका मिल नहीं रहा है, स्क्रीनशॉट ले लो अगर रखना है तो, बाकी टेलीग्राम पे मैं आपको बता दूंगा अगर हम किसी डिफरेंट के साथ जा रहे हैं तो। अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे करना है और ग्रैंड लीग में किन्हें रखना है कैप्टन वाइस कैप्टन। तो यहाँ पे बात करें स्मॉल लीग में गार्डनर, मैथ्यूज, एलिस पेरी, तीनों बढ़िया चॉइस है। स्मॉल लीग में कंडीशन के अकॉर्डिंग रख सकते हो, कंडीशन मैंने आपको पीछे बताई है। ग्रैंड लीग में अगर डिफरेंट करना है, बैथ मूनी बढ़िया चॉइस, ओपनिंग चालीस का एवरेज। नेक्स्ट मैग्राथ पचास का एवरेज, बॉलिंग में भी दो से तीन overs. Taylor proper batsman, first bat में अच्छी चॉइस बन जाएंगे। तो ये ग्रैंड लीग में रखना है, ये स्मॉल लीग में रखना है। पूरी बीस टीम के साथ जा रहे हो तो फिर ये छः कैप्टन्स को आप पूरी बीस टीम के में डिवाइड करके अपनी टीम बना सकते हो। बाकी जो मैक्सिमम टीम हम बनाएंगे उसमें कॉमन प्लेयर्स कैसे रखें, जो लगभग हर टीम के अंदर हमारे रहना चाहिए, जो एवरेज पॉइंट आपको निकाल के दे। विकेट कीपिंग सेक्शन से मूनी, एलिस पेरी, टेलर, यहाँ पे गार्डनर, मैग्राथ और मैथ्यूज, वरेहम और जोनासन, ये जो छः से सात प्लेयर्स हैं ये आप मैक्सिमम टीम के अंदर रख सकते हो, एटलीस्ट आपको एवरेज पॉइंट्स निकाल के देने वाले हैं। और पैरी थोड़ा लाइनअप पे डिपेंड करता है, पैरी अगर वन डाउन आ रही है तो चेजिंग में भी आ जाएगी बैटिंग, वन डाउन अगर नहीं बताया तो फिर चेजिंग में ड्रॉप कर सकते हो कुछ टीम्स के अंदर। इनके साथ different player Jonassen, Sutherland, Campbell, एफी फ्लेचर और हेनरी, ये जो पांच प्लेयर्स हैं इनके साथ आपको मिक्स करना है और अपनी ग्रैंड लीग की टीम बना लेना है। नेक्स्ट स्मॉल लीग में हम क्या कर सकते हैं डिफरेंट जो ओपोनेंट नहीं करेगा। स्मॉल लीग में जोनासन को कुछ लोग ड्रॉप कर देंगे और साथ ही साथ हेनरी नहीं रहेगी लोगों के पास, परेम रहे नहीं रहेगी। तीन में से कोई दो प्लेयर्स को तो लोग जरूर ड्रॉप करेंगे क्योंकि टीम बनाना थोड़ा मुश्किल होगा। तीनों में से कोई दो को अगर आप रखते हो तो डेफिनेटली आप ओपोनेंट से काफ़ी आगे निकल सकते हो। तो I hope आप समझ गए होंगे। बाकी अब हम दोस्तों देख लेते हैं क्या, अब हम देख लेते हैं ग्रैंड लीग की टीम्स। तो फर्स्ट जो टीम है वो आप देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया अगर बैटिंग फर्स्ट कर रहा है और डोमिनेट कर रहा है, मतलब ऑस्ट्रेलिया ने बैटिंग फर्स्ट कर दी है, बहुत ही बढ़िया बैटिंग कर दी है, ऑस्ट्रेलिया डोमिनेट करेगा भाई, दोनों कंडीशन में करेगा। और अगर ऐसा होता है तो फिर मैंने कैप्टन किया है मोनी को, क्योंकि मोनी अगर ओपनिंग से बड़ी पारी खेल गई तो इनका, इनके पास पूरा मौका रहता है कि आप सत्तर अस्सी तक बना जाएं, फिर कैप्टन बन जाएंगी। वाइस कैप्टन फिर मैंने हिली को किया है और सॉरी पेरी को किया है। हिली से भी मैं कुछ उम्मीद कर रहा हूँ, ग्रेस हैरिस भी लास्ट में कुछ शॉट लगा सकती है। बाकी फिर वेस्ट इंडीज़ से मैंने सिर्फ दो बॉलर्स को रखा है, अगर फर्स्ट बैट में ऑस्ट्रेलिया बहुत अच्छा कर रही है तो ज़्यादा विकेट्स गिरेंगे नहीं और थोड़ा ज़्यादा स्कोर वो कर देंगी। बाकी आप देख सकते हो। नेक्स्ट देखें, ऑस्ट्रेलिया बॉलिंग फर्स्ट करता है, डोमिनेट कर देता है, तो फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने फिर टेलर को कर दिया है वाइस कैप्टन, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया बॉलिंग फर्स्ट कर रहा है, वेस्ट इंडीज़ के विकेट्स गिरे तो टेलर एक जिम्मेदार बैट्समैन है, कुछ स्कोर कर सकती हैं। गार्डनर को कैप्टन कर दिया है। बाकी आप देख सकते हो पाँच से छः बॉलर्स मेरे ऑस्ट्रेलिया से मेरे पास रहेंगे जो बढ़िया कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब हम दोस्तों यहाँ पे बात करें, वेस्ट इंडीज़ अगर बैटिंग फर्स्ट करके ठीक ठाक कर देता है तो फिर मैथ्यूज़ के साथ टेलर को वाइस कैप्टन किया है, दोनों टीम के एक्सपीरियंस प्लेयर हैं और मैथ्यूज़ तो बॉलिंग भी करेंगी, टेलर सिर्फ आपको बैटिंग से ही इतने पॉइंट्स दिला सकती है कि आपको बॉलिंग की ज़रूरत ना पड़े। उस कंडीशन में ये टीम काम आएगी। फिर भी मैंने ऑस्ट्रेलिया के कुछ बॉलर्स तो ले ही लिए, क्योंकि अगर डोमिनेट भी कर रहा है वेस्ट इंडीज़ तो भी विकेट्स डेथ में जाके खो देगा। नेक्स्ट बात करें, वेस्ट इंडीज़ फर्स्ट बॉल करके बहुत अच्छा कर देता है तो, तो फिर मैंने हिली को ड्रॉप कर दिया है, पहला विकेट जल्दी गिरेगा। मैंने अब गार्डनर को वाइस कैप्टन रख दिया है क्योंकि बैटिंग भी आ जाएगी फिर फर्स्ट इनिंग में अगर जल्दी विकेट्स गिरते हैं, और मैथ्यूज से कुछ विकेट्स और एफी फ्लेचर, राम हैरक दो बॉलर, मेरे पास फिर चार बॉलर्स वेस्ट इंडीज़ से रहेंगे जो आपके विकेट्स निकालने में हेल्प करेंगे। तो I hope आप समझ गए होंगे। स्क्रीनशॉट ले लेना, और अगर मैं जल्दी आगे बढ़ रहा हूँ तो भाई पॉज करके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी अब हम स्मॉल लीग की टीम देख लेते हैं, वहाँ पे हमें कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे करना है और किस प्लेयर के साथ मैं जा रहा हूँ। उसके पहले अगर वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लग रहा है, कुछ इन्फॉर्मेटिव लग रहा है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं स्मॉल लीग की टीम। चलिए दोस्तों अब हम स्मॉल लीग की टीम देख लेते हैं, किन प्लेयर्स के साथ मैं जा रहा हूँ और किसे कैप्टन वाइस कैप्टन किया है। उसके पहले अगर आप टेलीग्राम पे नहीं आए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से कर लो या कमेंट सेक्शन से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये देखो भाई लास्ट मैच भी आपको कवर करके दिया है। वुमेन मैचेस, जो भी वुमेन मैचेस होते हैं जहाँ पे विनिंग के चांसेस मुझे ज़्यादा लगते हैं वो मैचेस मैं आपको कवर करके देता हूँ। इंटरनेशनल मैचेस भी हम कवर करते हैं और बढ़िया विनिंग्स होती है। ओवरऑल अगर दस मैचेस देखोगे, छः से सात मैचेस में ईजिली हम विन करते हैं, एक दो मैचेस एवरेज रहते हैं और एक दो मैचेस का रिजल्ट ख़राब भी रहता है। भाई हारते भी हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन ज़्यादातर अगर आप ओवरऑल वो देखोगे तो प्रॉफिट में ही रहते हैं। तो टेलीग्राम पे आ जाओ, जीएल की टीम भी आपको मिल जाएगी, साथ ही साथ स्मॉल लीग की टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन कंडीशन के अकॉर्डिंग आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो I hope आप ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हो, डिस्क्रिप्शन से कर लो, कमेंट सेक्शन से कर लो। बाकी स्मॉल लीग किस ऐप में खेलना चाहिए, स्मॉल लीग में मेरा इन्वेस्टमेंट कुबेरा के अंदर रहता है। रीज़न मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, ओल्ड जो फॉर्मेट है जहाँ पे तीन बैट्समैन तीन बॉलर्स लेने कंपलसरी होते हैं, वहाँ पे विनिंग के चांसेस थोड़े से ज़्यादा होते हैं। ओल्ड फॉर्मेट में हम टीम बनाते हैं कुबेरा ऐप के अंदर और विनिंग के चांसेस अच्छे खासे होते हैं। और आप स्क्रीनशॉट भी देख ही रहे हैं, लास्ट मैच में काफ़ी बढ़िया विनिंग्स की है। तो कुबेरा पे खेलना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से डाउनलोड करोगे तो hundred rupees sign up bonus भी आपको मिलेगा। साथ ही साथ डुओ भी खेल सकते हो, डुओ में सिर्फ एक प्लेयर चूज़ करना पड़ता है और उसी से आप सारा अमाउंट विन कर सकते हो। अगर मैचेस नहीं है तो लूडो भी खेल सकते हो। इतने सारे फीचर्स भाई एक ही ऐप के अंदर मिल रहे हैं, तो वहाँ पे खेलने से थोड़ा ज़्यादा बढ़िया आपका रहेगा। बाकी दोस्तों हम टीम देख लेते हैं। कुबेरा पे अभी कॉन्टेस्ट ऐड नहीं हुआ है, जैसे ही ऐड होता है टेलीग्राम पे आपको मैं कुबेरा की टीम दे दूंगा, ठीक है। विकेट कीपिंग सेक्शन से बात करें, मूनी हमारी टीम के अंदर है और हिली टीम के अंदर है, दोनों के साथ मैं जा रहा हूँ, दोनों बढ़िया प्लेयर हैं। और हिली की कंडीशन बता देता हूँ, फर्स्ट अगर बैट आ रही है तो हिली को फिर ड्रॉप करके भी चल सकते हो, क्योंकि यार हिली आप देखते हैं ना रिस्की प्लेयर है, कई बार जल्दी भी आउट हो जाती है बड़े शॉट्स लगाने के चक्कर में। तो फर्स्ट बैट आ रही है तो विकेट फिर भी जल्दी गिर सकता है, चेजिंग आ रही है तो लो स्कोर रहेगा, फिर आसानी से चेज ये कर सकती है। तो सेकंड इनिंग में कंफर्म रहेगी, फर्स्ट इनिंग में थोड़ा सा आप सोच सकते हो। बैटिंग सेक्शन से बात करें, पेरी टीम में और टेलर टीम में, दोनों के साथ हम जा रहे हैं। बाकी कोई उतनी बेहतर चॉइस नज़र नहीं आ रही है तो फिर ट्राई करने से ज़्यादा मतलब नहीं है। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, हेले मैथ्यूज़ हमारी टीम में, गार्डनर टीम में, मैकग्राथ टीम में और हेनरी टीम में, चारों के साथ मैं जा रहा हूँ। क्या और किसी को ट्राई करना चाहिए? और किसी को ट्राई मैं नहीं कर रहा हूँ फिलहाल तो। बाकी सदरलैंड एक ठीक चॉइस बन रही है, अगर आप मैनेज कर पा रहे हो तो सदरलैंड को अपनी टीम के अंदर रख सकते हो, ठीक है। बैटिंग और बॉलिंग, बैटिंग तो नहीं आएगी, बहुत नीचे है, बॉलिंग ज़रूर कर सकती है। बाकी बॉलिंग सेक्शन से बात करें, मेगन शूट टीम में, वरेहम टीम में, जोनासन टीम में, तीनों के साथ मैं जा रहा हूँ। एफी फ्लेचर भी एक ठीक चॉइस है, लेकिन क्यों नहीं रखना है यार, यहाँ पे थोड़ा कहना मुश्किल है कि वेस्ट इंडीज़ का कौन सा बॉलर विकेट ले जाएगा, ये कहना मुश्किल है। कॉर्नेल भी बढ़िया बॉलर है, एफी फ्लेचर भी हैं, और साथ ही साथ अगर हम बात करें राम हैरक, तीन से चार चॉइसेस हैं, किसको विकेट मिलेगा कहना मुश्किल है। इससे बेहतर है आप ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स रखें जो वेस्ट इंडीज़ के थोड़े से ज़्यादा विकेट्स गिरा, ठीक है। तो फिलहाल एफी फ्लेचर भी मेरी टीम के अंदर नहीं है, मैं जोनासन के साथ जा रहा हूँ और ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स को लेना थोड़ा ज़्यादा बढ़िया है। मैं कंडीशन भी बता चुका हूँ, वेस्ट इंडीज़ के चांसेस थोड़े से ज़्यादा आएंगे, फर्स्ट इनिंग में भी ऑल आउट हो जाए, सेकंड में भी हो जाए, तो फिर ऑस्ट्रेलिया के बॉलर्स लेना थोड़ा ज़्यादा बढ़िया रहेगा। कैप्टन किसे किया है? गार्डनर को किया है, वाइस कैप्टन मैथ्यूज़ को किया है। दोनों ही सबसे बेहतर चॉइस है क्योंकि पूरे चार ओवर्स दोनों को मिलते हैं और बैटिंग मैथ्यूज़ की थोड़ी ज़्यादा आती है। तो कैप्टन क्या गार्डनर को ही करना एकदम फिक्स नहीं है भाई, कंडीशन के अकॉर्डिंग आप जा सकते हो। फर्स्ट बैट अगर ऑस्ट्रेलिया की आ रही है तो फिर गार्डनर की बैटिंग भी आ जाएगी, दो तीन विकेट तो गिरा गिर ही जाएंगे ऑस्ट्रेलिया के भी, तो फिर गार्डनर को कैप्टन रख सकते हो। सेकंड इनिंग में बॉलिंग आ जाएगी वेस्ट इंडीज़ के, वहाँ पे भी विकेट्स गिरेंगे।
अगर फर्स्ट इनिंग में बैटिंग नहीं आ रही है, पहले बॉलिंग आ रही है, तो सेकंड में बैटिंग नहीं आएगी, फिर आप मैथ्यूज़ के साथ कैप्टन जा सकते हो, क्योंकि मैथ्यूज़ भी ऐसा नहीं है भाई, मैथ्यूज़ भी प्लेयर अच्छी है, बैटिंग भी अच्छी करती है, बॉलिंग भी ठीक है। तो कुछ इस तरीके की दोस्तों हमारी टीम है। बाकी और क्या कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस है वो मैंने आपको बताई है लास्ट स्लाइड के अंदर। पेरी को भी कर सकते हो, साथ ही साथ मैकग्राथ भी एक बढ़िया चॉइस है, मोनी, ये जो तीन चॉइसेस हैं इनके साथ आप जा सकते हो। टेलर वेस्ट इंडीज़ से एक चॉइस है जो आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन रख सकते हो, ठीक है। ग्रैंड लीग की टीम भी मैंने आपको बता दी है और टेलीग्राम पे आ जाओ आप, टेलीग्राम पे आपको फाइनल टीम फाइनल अपडेट मिल जाएगा। सुबह का मैच है, लाइन अप आउट होने के बाद किन प्लेयर्स के साथ हम जा रहे हैं सब कुछ आपको अपडेट टेलीग्राम पे मिल जाएगा, तो ज्वाइन कर लो। बाकी वीडियो अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लग रहा है, कुछ अच्छा लेके जा रहे हो, कुछ इन्फॉर्मेटिव मिल रहा है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं, नोटिफिकेशन ऑन कर लो। वर्ल्ड कप आ रहा है वो भी आपको हर मैच कवर होते हुए नजर आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thank you so much.